Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं interest चैप्टर के बारे में। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ध्यान से समझिएगा। इस चैप्टर में हम लोग शुरू करने वाले हैं meaning, gross and net interest क्या होता है, इसमें क्या difference पाया जाता है, और साथ ही में पढ़ेंगे difference in the rate of interest, अलग अलग rate of interest कैसे लगाए जाते हैं। आप मेरा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको कोई भी वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए, एंड आप मेरा Facebook Page भी लाइक कर सकते हैं। वहाँ पर अगर कोई आपको दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम आ रही है किसी चीज़ को समझने में, मुझे मैसेज करके ज़रूर पूछ सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं interest चैप्टर को। तो इस टॉपिक में हम लोग क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं कि interest होता क्या है, Gross interest और Net interest के बारे में पढ़ेंगे, इसके difference के बारे में भी पढ़ेंगे, और साथ ही में ये भी पढ़ेंगे कि अलग-अलग rate of interest कैसे कैसे लगाए जाते हैं, ज़्यादा या कम किस तरीके से लगते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं interest होता क्या है। ऑर्डिनरी, अगर हम सिंपल टर्म्स में बात करें तो interest क्या है? Payment made for the services of capital is called interest. कि जो भी हम किसी की चीज़ें यूज़ करते हैं, कोई capital है, उनकी सर्विसेज का यूज़ करवा रहे हैं, तो उसके बदले में जो पेमेंट आप लोग करते हैं उसको क्या कहते हैं? Interest, मतलब ब्याज कहते हैं। बट इन इकोनॉमिक्स में क्या होता है कि जो टर्म capital है, यहाँ पे जो टर्म हमने capital यूज़ करवाई है, इसके अलग-अलग क्या होते हैं, मीनिंग्स होते हैं। टर्म capital is used, अब capital में मशीन्स आ सकती हैं, raw material, building, factory premises, hard cash या फिर मनी भी आ सकती है। सो, इसका मतलब जो पेमेंट आपने की है अलग-अलग सर्विसेज ऑफ capital पे, उनको हम लोग interest नहीं कह सकते। तो हर capital की जो सर्विसेज है उनको interest नहीं कहा जाता। टर्म interest कहाँ पे यूज़ की जाती है? For the payment made only for the use of monetary capital. सिर्फ ऐसी capital जो मॉनेटरी है, मनी की फॉर्म में है, उनके बदले में जो आपने किसी चीज़ की पेमेंट दी है उसको हम लोग क्या कहते हैं? Interest कहते हैं। सो interest का मीनिंग क्या हुआ कि payment made only for the use of a monetary capital for a specific period. It is always, ये किस में एक्सप्रेस की जाती है? परसेंट पर ईयर में। सो दस interest क्या है? एक पेमेंट है for the use of money या फिर लोनेबल फंड्स। व्हेन एवर, जब हमें क्या होती है, मनी की शॉर्टेज होती है फॉर अब हमारे बिजनेस के लिए या कुछ और पर्पस के लिए, तो हम क्या करते हैं, बोरो कर लेते हैं किसी से पैसा, उधार ले लेते हैं, और उधार के बदले में वो हमसे कुछ rate of interest को चार्ज करते हैं। अब the person that who lends it, जो हमें उधार देता है, कुछ पैसा देता है, उसको क्या कहते हैं? लेंडर, ठीक है ना, जो हमें पैसा क्या है, उधार देता है। And the one who borrows it, जो लेता है पैसा, उसको क्या कहते हैं? Borrower. So when a lender lends his money for a given period, he remains deprived. अब मेरा पैसा है, मैंने किसी को दे दिया, इसका मतलब मुझे अपना पैसा किसी को देना पड़ा, सेक्रीफाइस करना पड़ा, मुझे अपने पैसे से डिप्रीव्ड होना पड़ा।
Of its use till it is return to him. जब तक मुझे वो पैसा मिल नहीं जाता तब तक मैंने अपना पैसा क्या है, डिप्रीव्ड कर रखा है, सेक्रीफाइस किया है। इन अदर वर्ड्स, एक लेंडर ने अपनी मनी को क्या किया, सेक्रीफाइस किया या Liquidity को सेक्रीफाइस किया। इसका मतलब जो उसके बदले में अब उसको जो रिटर्न मिलेगा, जो चीज़ मिलेगी सेक्रीफाइस करने के लिए, उसको हम लोग क्या कहते हैं, interest कहते हैं। अब दस हज़ार रुपया मैंने किसी को दिया, इसका मतलब टेन थाउजेंड मनी से मुझे डिप्रीव होना पड़ा, मुझे सेक्रीफाइस करना पड़ा। इसके बदले में वो मुझे दस हज़ार तो देगा ही देगा, साथ में कुछ मुझे उसका rate of interest ब्याज भी देगा। ठीक है, पेमेंट जो सेक्रीफाइस मैंने किया है उसकी जो मुझे पेन हुई, इनकन्वीनियंस हुई, उसका जो मुझे रिवार्ड मिलेगा वो क्या होता है, आपका interest होता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं gross interest and net interest में क्या मतलब होता है, इसमें difference भी पढ़ेंगे। The payment that a debtor makes to a creditor, मतलब जो पेमेंट एक डेप्टर, डेप्टर क्या है, बोरोवर, जिसने पैसा उधार लिया है वो क्रेडिटर को देता है। क्रेडिटर मतलब जिसने हमें पैसा दिया है, lender. That includes besides payment for the use of money. अब कहते हैं मनी में तो पेमेंट करनी है, उसके साथ में इनकन्वीनियंस भी हुई, उसको रिस्क भी हुआ, तो ये सारी चीज़ भी जब हम लोग इन्वॉल्व करते हैं ना, gross क्या होता है, बड़ी टर्म है, वाइडर टर्म है, सारा का सारा मनी से तो डिप्रीव होना ही पड़ा, उसका तो Rate of interest मिलेगा ही, साथ ही में जो हमें इनकन्वीनियंस हुई है, रिस्क हुआ है, उसकी जो चीज़ें मिलती है उसको कहते हैं हम लोग gross interest. So total amount या मार्केट Rate of interest को हम लोग Gross interest का नाम देते हैं। इकोनॉमिक्स में क्या है, हाउ एवर टर्म interest किस लिए यूज़ की जाती है, to donate the payment made for the use of services of money alone. लेकिन हम लोग क्या करते हैं इकोनॉमिक्स में, सिर्फ मनी, मनी अगर किसी को आपने दी है उसके बदले में जो आपको रिवार्ड मिल रहा है वो क्या होता है, Rate of interest. लेकिन इस चीज़ को हम लोग कहते हैं क्या है, Net interest. Gross में देखो सारा कुछ इन्वॉल्व है, मनी तो है ही, साथ में इनकन्वीनियंस, सेक्रीफाइस सब कुछ है, लेकिन नेट में क्या है, सिर्फ और सिर्फ मनी इन्वॉल्व है। सो Gross interest पहले पढ़ते हैं। Total payment made by a debtor to his creditor for the use of the capital is called the gross interest. अब इसके कांस्टेंट क्या है, पहला है Net interest, मतलब gross में ही नेट तो इन्वॉल्व होगा ही, क्योंकि नेट में क्या है, अकेली मनी। Net interest क्या होता है, which is paid for the use of services as the money alone. सिर्फ पैसे में अगर आप किसी को, अ, सर्विसेज दे रहे हो उसके बदले में जो पेमेंट मिलती है उसको ही interest का नाम दे दिया जाता है। लेकिन gross है, बड़ी टर्म है, मनी तो इन्वॉल्व होगी ही, साथ ही में क्या होगा, रिवार्ड फॉर द रिस्क, पैसा दिया है तो रिस्क इन्वॉल्व है उसमें। क्रेडिटर को क्या है, has to take risk in lending his money, he feels, uh, sceptical, मतलब कंफ्यूज है, डाउट है उसको कि उसको पैसा वापस मिलेगा अभी या नहीं मिलेगा, for the return of money to him. तो इस वजह से हम लोग कह सकते हैं कि ये रिस्क आगे रिवार्ड फॉर द रिस्क है, मतलब इसके बदले में हमें जो सेक्रीफाइस हमने किया, पैसा जो मिलता है। अब ये रिस्क क्या होता है, दो तरीके का होता है। पहला इज बिजनेस रिस्क।
कि ये रिस्क अराइज करता है क्योंकि अनसर्टेनिटीज आ जाती हैं बिजनेस में। किसी पर्सन ने मेरे से पैसा उधार लिया अपने बिजनेस को चलाने के लिए, लेकिन मानकर चलो उसने जो बिजनेस चलाना था वो क्या हो गया, फेल हो गया, he met with the failure. तो क्या करेगा, डिस्पाइट हिज गुड इंटेंशंस, भले उसकी इंटेंशन सही थी लेकिन जो बिजनेस पर्पसेस के लिए उसने हमें से पैसा लिया था वो फेल हो गया, इसका मतलब वो डेप्ट को रीपे कर ही नहीं पाया। तो दैट मीन्स क्रेडिटर को रिस्क उठाना पड़ा ना लोन देने के लिए, उसको क्या पता पैसा वापस मिलेगा या नहीं। तो एक तो बिजनेस रिस्क हो गया, एक होता है बच्चे पर्सनल रिस्क। इसका मतलब एक ऐसी कोई इकोनॉमिक कंडीशन, करेक्टर या इंटीग्रिटी है डेप्टर की। When a debtor is in position to repay his debt, अब देखो डेप्टर है जिसने लोन लिया है, वो पैसा मेरा वापस दे सकता है, लेकिन उसने रिफ्यूज़ ही कर दिया पैसा देने के लिए। हम पैसा मांगने गए, वो क्या कहता कि पैसा तो नहीं देना है, या फिर उसका क्या हो गया, बैंकरप्ट हो गया। तो मनी लेंडर क्या है, एक पर्सनल रिस्क भी उठाता है कि जिसने उसको पैसा दिया है वो आगे शायद पैसा मोड़े ही ना, कि वो उसके पास कैपेबिलिटी है पैसा देने के लिए, लेकिन उसने मना ही कर दिया, रिफ्यूज़ ही कर दिया पैसा देने के लिए, तो वो होता है पर्सनल रिस्क। अब सेकंड पढ़ते हैं, third sorry, that is reward for the management. Manage करने का भी रिवार्ड है, that is creditor has to maintain proper account. अब क्रेडिटर को क्या रखना पड़ता है, प्रॉपर अकाउंट रखना पड़ता है कि कैसे कैसे ट्रांजैक्शन की है, किस किस पर्सन को मैंने लोन दिया है, किस rate of interest पे दिया है। Regarding his paying of loans, interest की रिसीप्ट, बैलेंस ड्यू या repayment of the principal amount. He may have to engage. अब इतना सारा काम है, उसको एक क्या रखना पड़ा, अकाउंट क्लर्क रखना पड़ा इस पर्पस के लिए। अब he may have to make repeated request to the debtor. अब बार बार उसको डेप्टर को रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी कि मेरे जो ड्यू है वो वापस कर दो। क्यों करनी पड़े? अब जो क्लर्क है उसकी भी तो पेमेंट देनी है, उसकी भी तो सैलरी देनी है ना, Management जो कर रहा है इस चीज़ों का। तो एक जो लेंडर है वो क्या है, बोरोवर को बार बार कहेगा कि मेरा जो पैसा है वो आप लोग रीपे कर दो। The expenses incurred of all these items must be adequately compensated, कि जो मैंने खर्चा कर लिया है, कुछ क्लर्क रखा है, उसका मुझे पैसा वापस तो मिल जाए, तो आप लोग मुझे आराम से उस समय टाइम ऑफ पीरियड पे पैसा क्या कर दो, वापस कर दो। दस क्रेडिटर को क्या इंक्लूड पड़ा करना पड़ा, reward for the management, manage करने के लिए कुछ पेमेंट तो मिले उसको, तो उसको ही हम लोग rate of interest कहते हैं अकाउंट्स का, ठीक है, इन द Gross interest. तो that is called the reward for management. अब उसको इनकन्वीनियंस भी हुई है, पैसा किसी को दिया है, reward for the inconvenience. Parting with money involve several inconvenience on the part of creditor. अब इनकन्वीनियंस भी तो हुई मुझे, किसी को पैसा दिया है, he may not get money when needed. अब जब मुझे पैसे की ज़रूरत है, मुझे जब नीडेड है मनी की तो मुझे उस टाइम पे ना मिले। And he himself may have to borrow. मैंने लोगों को पैसा दिया है लेकिन जब मैंने मांगा उस टाइम पे मुझे पैसा नहीं मिल रहा, तो मुझे ज़रूरत है, मुझे फिर खुद किसी से बोरो करना पड़ेगा ना पैसा फॉर समवन एल्स, और या फिर क्या करना पड़ेगा, he may get his money back in the small instalment. अब जो मनी वापस लेनी है वो उसको थोड़े थोड़े भागों में मिले, स्मॉल इंस्टॉलमेंट में मिले, तो मतलब इनकन्वीनियंस भी हुआ ना उसको, तो इनकन्वीनियंस का भी रिवार्ड उसको interest के वे में मिलता है। तो ये तो था आपका gross में क्या-क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती है। अब Net interest क्या होता है, जब सिर्फ मनी की फॉर्म में ही मनी किसी से ली है उसका ही पैसा मिलेगा। So net interest refers to amount which is paid for the use of money alone. तो रिवार्ड, रिस्क, ये सारा कुछ का पैसा नहीं, बल्कि जो मनी आपने किसी को उधार दिया उसके बदले में जो आपको rate of interest चार्ज होगा। In the words of Chapman, net interest क्या है, पेमेंट है for the loan of capital when no risk, no inconvenience apart from that which is involve in saving and no work is entailed on the lender. इसका मतलब क्या है, कोई रिस्क नहीं, कोई इनकन्वीनियंस नहीं, बस उसने क्या किया, जो उसने सेव करके रखा था, जो पैसा आपने किसी दूसरे पर्सन को दे दिया, बस पैसे के बदले में जो रिवार्ड मिलेगा that is called your interest. तो ये था gross और Net interest क्या होता है। अब इसमें difference क्या हो जाएगा, gross एक बड़ी टर्म है, नेट उसका क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट है, एक हिस्सा है। So wide and narrow, gross interest is a wider term, whereas net interest क्या है, एक छोटी टर्म है, Narrow टर्म है। Net interest एक कॉन्स्टिट्यूएंट है Gross interest का, क्योंकि gross में बच्चे सब कुछ इन्वॉल्व होता है, मनी तो होगी, साथ में रिस्क, इनकन्वीनियंस, Management भी होती है। अब आ जाओ difference in the rates. Lots of difference in the rate of interest of the gross, क्योंकि gross में देखो रिवार्ड अलग होता है अलग चीज़ों का, क्या पता इनकन्वीनियंस कितनी हुई है एक लेंडर को, या हम कह सकते हैं कि जो उसको बिजनेस रिस्क, पर्सनल रिस्क उठाना पड़ा, ये भी अलग हो सकते हैं। तो rate of interest क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं Gross interest में, लेकिन Net interest में क्या होते हैं, ज़्यादा या कम, कांस्टेंट ही रहते हैं ज़्यादातर, ठीक है, थोड़ा-थोड़ा उसके साथ में मिलते जुलते होते हैं। Third is determination. Net interest कैसे डिटरमिन किया जाता है, इक्विलिब्रियम ढूंढ के डिमांड और सप्लाई ऑफ capital का। लेकिन Gross interest बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, ये तो डिमांड और सप्लाई से निकल जाएगा, लेकिन gross तो नहीं निकलेगा। डिमांड, ये रिस्क जो उठा रहे हैं, Management रिस्क, इनकन्वीनियंस रिस्क, इसका निकाल पाना ही बड़ा मुश्किल है, तो हम लोग इसको नहीं निकाल पाएँगे। अब नेक्स्ट थिंग पढ़ते हैं difference in the rate of interest. अलग-अलग पर्सन से जब हम अलग-अलग rate of interest चार्ज करते हैं, किसी ज़्यादा कई बार कम, तो ये किस तरीके से होता है। पहला है Monopoly power. Monopoly power मतलब एक ही सेलर है, देयर इज वन पर्सन या कुछ लोगों का ग्रुप है, कॉम्बिनेशन है पर्सन्स का जो हमें लोन देते हैं। इसीलिए अलग अलग वो चार्ज करेंगे प्राइस अलग अलग पर्सन से। अब हम कह ही सकते हैं, अब जिनसे उनकी जान पहचान है उनसे तो कम rate of interest ले लिया, जिनसे उनकी जान पहचान नहीं है, थोड़ी दुश्मनी है, क्या है, ज़्यादा rate of interest चार्ज कर लेंगे, क्योंकि Monopoly है। एक तो पैसा लेकर लेना भी हमें इन्हीं से ही पड़ेगा, क्योंकि एक ही सेलर है, कुछ ग्रुप है क्रेडिटर्स का जो पैसा हमें दे सकते हैं, तो अपने अकॉर्डिंगली वो डिफरेंट rate of interest को चार्ज कर सकते हैं। सेकंड है liquidity of the mortgage article. Liquidity मतलब होता है कि एक तरल, जैसे मनी है, कैश है, ये सबसे ज़्यादा लिक्विड है। क्यों? कैश इज एक्सेप्टेबल, कोई भी इसको मना नहीं करेगा लेने से। जब भी मार्केट में जाओ आप लोग क्या है, कैश से कोई भी चीज़ को खरीद सकते हो। इसका मतलब money is a very much liquid, liquid asset है आपका, लिक्विडिटी है उसमें। अब देखो, when a person gets loan by mortgaging, क्या होता है, गिरवी रखना। जब एक पर्सन क्या है, लोन लेता है कुछ गोल्ड सिल्वर ऑर्नामेंट्स को गिरवी रख के, तो rate of interest क्या होगा, लो, क्योंकि अब देखो उसकी Security पड़ी हुई है हमारे पास। अगर वो पर्सन हमें पैसा नहीं भी वापस करता, हम उसका गोल्ड है सिल्वर है बेच देंगे, पैसा जल्दी से मिल जाता है गोल्ड सिल्वर को बेच के। मतलब ये चीज़ें क्या है, ज़्यादा लिक्विड है, क्योंकि these article are considered to be very liquid. अगर बच्चे मॉर्टगेज आइटम गिरवी वो अपना कुछ घर रख दे, लैंड रख दे, तो rate of interest क्या होगा, हाई चार्ज होगा, क्योंकि घर है जो वो एकदम से बिक नहीं जाएगा, रजिस्ट्रेशन देखनी पड़ेगी, रजिस्ट्री होनी चाहिए, लैंड है एकदम से नहीं बिक सकती, that means उस पर rate of interest क्या लगेगा, ज़्यादा लगेगा, क्योंकि ये क्या होती है, लेस लिक्विड होती है। थर्ड पे आ जाओ, difference in the risk. Low rate of interest is charge from person who enjoy good credit worthiness in the market. अब मार्केट में कोई ऐसा पर्सन है जिसकी जान पहचान बहुत अच्छी है, वो किसी से लोन भी लेता है, समय पे चुका देता है, तो उससे क्या हम लोग चार्ज करेंगे, लो rate of interest, क्योंकि हमें पता है इसका पैसा हमें वापस मिल जाएगा। हाई किससे चार्ज करेंगे, जिनको लोन देना क्या है, बहुत रिस्की है, हमें अभी पर्सन्स के बारे में पता नहीं है कि वो हमें लोन जो पैसा है वो वापस देने वाला है या नहीं देने वाला। फोर्थ है इनकन्वीनियंस। जितनी ज़्यादा हमें इनकन्वीनियंस ज़्यादा होगी, क्रेडिटर को ज़्यादा होगी, उतना rate of interest भी ज़्यादा लगेगा, और जितनी इनकन्वीनियंस कम होगी rate of interest भी कम लगेगा। फिफ्थ है Management. अगर बच्चे क्रेडिटर को बहुत सारा पैसा लगाना पड़ रहा है डेप्ट को Management करने में, तो लोन आपसे rate of interest क्या होगा, हाई चार्ज होगा। पीरियड ऑफ लोन, जितना लंबा टाइम होगा लोन पीरियड का, उतना ही क्या होगा, हाई rate of interest, क्योंकि हमें अपने पैसे से ज़्यादा देर के लिए डिप्रीव्ड होना पड़ा है। और अगर शॉर्ट पीरियड है तो लो rate of interest लग जाएगा, because long period में बच्चे रिस्क के एलिमेंट्स, अनसर्टेनिटी के एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं। सेवन्थ है Security.
If loans are obtained on personal security पे कुछ आपने लोन लिया है किसी को कहकर ही, कुछ एग्रीमेंट साइन करके भी, तो rate of interest उससे क्या होगा, हाई चार्ज होगा। ऑन द कॉन्ट्रेरी आपने किसी से लोन लिया है कुछ चीज़ों को सिक्योर रख के, कुछ वैल्यूएबल चीज़ों को सिक्योर रख के, जैसे हमने बात की थी गोल्ड सिल्वर की गिरवी रख के, उससे rate of interest क्या होगा, लो चार्ज होगा। Mobility of capital, develop countries में जहाँ पे capital मोबाइल है, मतलब इधर से उधर हम लोग आसानी से जा सकते हैं, ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ भी है, capital काम कर सकती है, वहाँ पे rate of interest एक जैसा ही रहता है, यूनिफॉर्म रहता है। लेकिन अंडर डेवलप कंट्रीज में क्या है, लेस मोबिलिटी है capital की, तो rate of interest भी बहुत ज़्यादा वेरिएशंस देखने को मिलती है, अलग-अलग हो सकता है। नाइन्थ है banking facilities. कंट्रीज जहाँ पे लार्ज banking facilities है उनका यूनिफॉर्म rate of interest लगेगा क्योंकि बहुत बड़ा एरिया है क्रेडिट देने वाला। और ऐसी कंट्रीज जिनमें banking facilities बहुत कम है, लिमिटेड है, उन पे rate of interest क्वाइट क्या लगेगा, हायर लगेगा। तो that means rate of interest अलग-अलग होने के ये कारण आपके सामने हो सकते हैं। तो आई होप कि जो मैंने पढ़ाया है अच्छे से आपको क्लियर हो गया है। आगे हम इसके सारे के सारे जो थ्योरीज हैं वो पढ़ेंगे, classical, loanable, liquidity preference theory, तो आगे की वीडियोस में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.